सो, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारी Rg technical boy YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं जो डॉक्यूमेंट स्कैनर एप्लीकेशन है उसको हम कैसे यूज कर सकते हैं, ठीक है, कि इसके थ्रू आप पीडीएफ फाइल कैसे बना सकते हो वो आज के इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं और ले चलता हूं अपने फ़ोन के स्क्रीन पर, वहां पर आप लोगों को अच्छी तरीके से समझा देता हूँ। सो फ्रेंड्स, अगर आप लोग डॉक्यूमेंट स्कैनर ऐप के थ्रू पीडीएफ फाइल बनाना चाहते हो तो कैसे बना सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पर हम डॉक्यूमेंट स्कैनर एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। जैसे आप इस ऐप को ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके से ओपन होगा। फिर यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, गैलरी का मिलता है और एक कैमरे का मिलता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर गैलरी वाले के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपना वो फोटो सिलेक्ट करना है जो भी आपके गैलरी के अंदर हो। अगर गैलरी के अंदर वो फोटो नहीं है तो आप यहाँ पर कैमरे के ऊपर क्लिक करके आप तुरंत फोटो क्लिक कर सकते हो। तो यहाँ पर मेरे पास ऑलरेडी हैं, तो यहाँ पर मैं इनको सिलेक्ट करता हूँ दो फोटोज़ को अपने। और यहाँ पर अब आपको एक ऑप्शन मिलता है मैनुअली का और एक होता है ऑटो। तो हम ऑटो पे जैसे क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक ये जो कि फ़ोटो को एडजस्ट वगैरह कर देता है, कलर वगैरह। लेकिन आप मैनुअली में करोगे तो आप अपने हिसाब से इस तरीके से फ़ोटो को क्रॉप कर पाओगे कि कितना पार्ट आपको पीडीएफ फाइल के अंदर लेना है। उसके बाद इस एरो के ऊपर आपको क्लिक करना है, <clears throat> फिर से आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। और जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हो उसके बाद यहाँ पर ये वाला जो हमारा फ़ोटो जो है इसको भी हम यहाँ पे इस तरीके से क्रॉप कर लेते हैं। जैसे मैंने इसको क्रॉप कर लिया, क्रॉप करने के बाद यहाँ पर एक ये एरो मिलता है, इसके ऊपर फिर हम क्लिक करेंगे। और उसके बाद यहाँ पर अगर आप जैसे कलर फिल्टर वगैरह अगर आप चेंज करना चाहो तो यहाँ पर आप चेंज कर सकते हो, इसका कलर वगैरह जो है अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो, जैसे भी आपको रखना हो उस हिसाब से आप सेट कर सकते हो। यहाँ पर बहुत सारे आपको कलर फिल्टर्स भी देखने के लिए मिल जाएंगे, जो भी आपको पसंद आता है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो। तो अभी जैसे ये वाला मेरे को आ गया पसंद, और लेकिन अभी अप्लाई नहीं हुआ। फिर से हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर कोई दूसरा कलर फिल्टर लेते हैं इस तरीके से। और फिर आप आप देखोगे जो राइट वाला ऑप्शन होता है इसके ऊपर आपको क्लिक करना होता है, जो भी आपको कलर फिल्टर, जब आप कलर फिल्टर अपना सिलेक्ट कर लोगे उसके बाद, ठीक है। तो अभी जैसे मैं टिक के ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये अप्लाई हो चुका है कलर फिल्टर। अब आपको क्या करना है, इसमें अगर रोटेट वगैरह करना है, सिग्नेचर वगैरह करना तो वो सब आप यहाँ पर इसमें एडिट कर सकते हो, यानी कि कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर एक एरो मिलता है राइट का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। लेकिन अगर आप इसके पहले देखना चाहते हो कि ये फोटो पहले कैसा था अब कैसा, तो यहाँ पर आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा ये फोटो कुछ इस तरीके से पहले था और अभी ऐसा हो चुका है, ठीक है। अब आपको यहाँ पर राइट वाले के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो ये फोटो हमारा ऐड हो चुका है। अब उसके बाद फिर अब आपको क्या करना है, यहाँ पर एक नहीं सॉरी दो फोटो हमने ऐड कर लिए इसके अंदर। अब अगर आप इसमें कुछ पीडीएफ फाइल में एडिट करना चाहो, कुछ ऐड वगैरह करना चाहो तो कर सकते हो, या फिर अगर आप इसको मतलब अब एडिट वगैरह नहीं करना है, आप सिर्फ इसको सेव करना है तो आपको यहाँ पर एक सेव का ऑप्शन मिलता है और एक शेयर का ऑप्शन मिलता है। अगर आप शेयर करना चाहते हो कहीं तो आप शेयर भी कर सकते हो। अभी हम करेंगे सेव के ऊपर क्लिक और यहाँ पर नीचे वाले के ऊपर आपको क्लिक करना है। फिर उसके बाद यहाँ पर जे पी जी एक ऑप्शन ये रहता है और एक यहाँ पर पी डी एफ, तो आपको पी डी एफ रखना है सिलेक्ट करके, ठीक है। इनेबल पासवर्ड प्रोटेक्शन के सामने इसको इनेबल अगर करना चाहो तो कर सकते हो, यानी कि इसमें अगर पासवर्ड वगैरह कोई सेट करना चाहो तो पासवर्ड भी सेट कर सकते हो। और उसके बाद फिर यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है my document और यहाँ पर एक मिलता है इंटरनल स्टोरेज। तो हम इंटरनल स्टोरेज के अंदर आने के बाद इसको हम किसी एक फोल्डर के अंदर आकर के इसको सेव कर देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो यूज़ this folder, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे, अलाउ करेंगे और ये जो है हमारी पीडीएफ फाइल उसमें सेव हो जाएगी उसी फोल्डर में जो हमने सिलेक्ट किया है।
अब हमें ये देखने के लिए यहाँ पर मिल जाएगी। जैसे फाइल मैनेजर में मैं आता हूँ, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर रिसेंट वाले सेक्शन के अंदर आता हूँ और यहाँ पर भी रिसेंट में जो हमारी पीडीएफ फाइल सेव हुई है वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर अभी लोडिंग चल रही है, तो ये देख सकते हो अभी ये हमारी पीडीएफ फाइल यहाँ पर ऐड हो चुकी है जो अभी हमने बनाई थी। अब इसको देखने के लिए मैं आपको यहाँ पर व्यू करके दिखा देता हूँ कि किस तरीके से पीडीएफ फाइल हमारी बनी है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये हमारी पीडीएफ फाइल बन चुकी है जिसमें कि टोटल दो पेजेस हैं। सो आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आपको वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना।